नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों 6 मार्च 2020 में जो आपके ssc cgl में gk question जो आपके अलग अलग शिफ्टों में पूछे गए हैं उनका पूरा सेट हम लेके आ चुके हैं। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए, जो भी आप आगे फ्यूचर में एग्जाम देने वाले हैं। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आपके ssc cgl के एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है, किस अधिनियम के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी से शक्तियां, शक्तियों को हस्तांतरित करके ब्रिटिश साम्राज्य को दे दिया गया था? मतलब राजा रानी वाला जो आपका अधिनियम है, आ, कंपनी वाला, वही आपका ये है अठारह का अधिनियम है, भारत सरकार अधिनियम। ठीक है, याद रखिएगा। इस अधिनियम के तहत दोस्तों क्या हुआ था कि जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को हस्तांतरित करके जो है क्या किसको दे दिया गया था, ब्रिटिश साम्राज्य को दे दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे जो आपको एग्जाम में पूछा गया, कराची अधिवेशन 1931 की विशेषता, ये दूसरी तरह से विशेषता लिखाएगा, विशेषता क्या थी? तो दोस्तों विशेषता क्या थी, गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता थी कराची अधिवेशन 1931 की विशेषता, याद रखिएगा गांधी इरविन समझौता एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, खाद्य नहर, खाद्य नहर का दूसरा नाम क्या है? तो आहार नली बोलते हैं उसको। ठीक है, आहार नली जो है खाद्य नहर का दूसरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, दल बदल पर कानूनी रोक संविधान के किस संशोधन में है? तो संशोधन कौन सा है, बावनवां संशोधन, बावनवां संशोधन में है दोस्तों दल बदल पर कानूनी रोक जो है संविधान संशोधन है, बावनवां अमेंडमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, हजार चौरासी की मां उपन्यास के लेखक कौन है? हजार चौरासी जो है कि मां द उप, उपन्यास है दोस्तों, इसके राइटर कौन है? इसके राइटर हैं महाश्वेता देवी। महाश्वेता देवी जी जो हैं हजार चौरासी की माँ जो है उपन्यास के लेखक हैं महाश्वेता देवी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, पंजाब और जम्मू कश्मीर में बीएसएफ द्वारा लॉन्च जो है एक्सरसाइज या ऑपरेशन कौन सा था दोस्तों? तो सुदर्शन, याद रखिएगा सुदर्शन पंजाब और जम्मू कश्मीर में बीएसएफ द्वारा लॉन्च किया गया एक्सरसाइज या ऑपरेशन है सुदर्शन, याद रखिएगा। Next question very very important question है, कई बार मैं इसको करवा चुका हूं। रामानुजम अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है दोस्तों? तो जैसे कि आप जानते हैं गणितज्ञ थे, तो गणित के क्षेत्र में, ठीक है, मैथ के, मैथमेटिक्स के क्षेत्र में रामानुजम अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, मराठाओं की कर प्रणाली क्या थी? मराठाओं की कर प्रणाली जो थी वो थी चौथ और, और सरदेशमुखी। चौथ और सरदेशमुखी जो है कर प्रणाली थी मराठाओं की, याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, कुतुब मीनार परिसर में निम्न में से कौन सी इमारत नहीं है? कुतुब मीनार का जो परिसर है, ऑप्शन आपके दिए थे, उनमें से आपको बताना था कि कौन सा जो है कि उसका इमारत नहीं है, तो बुलंद दरवाजा दोस्तों, ठीक है, ऑप्शन में था, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, या ऑप्शन के हिसाब से आप आंसर देंगे। बुलंद दरवाजा जो है कुतुब मीनार परिसर का जो इमारत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, चौसा का युद्ध किसके किसके बीच या किसके बीच हुआ था दोस्तों? तो हुमायूं और शेरशाह के बीच पंद्रह में हुआ है, ठीक है, पंद्रह में हुआ है चौसा का युद्ध, किसके किसके बीच में? हुमायूं और शेरशाह के बीच में, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा गया है, आगे भी आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल किस देश में हुआ? नेपाल में हुआ है दोस्तों। तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल जो है किस देश में हुआ? नेपाल में हुआ, एग्जाम में पूछा गया है। एसएससी सीएचएसएल में ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकते हैं। अनुच्छेद जो है आपका तीन सौ अड़सठ किसे से संबंधित है? अमेंडमेंट है, संविधान संशोधन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार हर एक एग्जाम में आ चुका है ये। तीन सौ जो है अड़सठ जो है अनुच्छेद में क्या है? संविधान संशोधन या अमेंडमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाबार्ड की स्थापना, ये भी आपके एग्जाम में आ चुका है और बैंकिंग के एग्जाम में भी ये पूछा जाता है। उन्नीस सौ बयासी में दोस्तों जो है नाबार्ड की स्थापना की गई थी। नाबार्ड का फुल फॉर्म जिन लोगों को याद होगा कमेंट बॉक्स में बताएंगे, नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, ये पूछा गया आपका नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में। और मंथ भी जिन लोगों को याद होगा लिख सकते हैं, ठीक है, मंथ बताइएगा कौन से महीने में नाबार्ड की स्थापना हुई थी, डेट एग्जैक्ट जिन लोगों को याद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, संस्थान कहां पर है? तो जोधपुर राजस्थान में है। तो शुष्क से अभी आप याद रख सकते हैं सूखा, तो जोधपुर राजस्थान याद कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। ये आपको एग्जाम में पूछा गया है, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जो है कहां पर है? जोधपुर राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, अर्चना, अर्चना कामत का संबंध किस खेल से है? टेबल टेनिस से इनका संबंध है। टेबल टेनिस से अर्चना कामत जी का संबंध है, याद रखिएगा। किस खेल, कौन सा खेल खेलती हैं, ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है। तो अर्चना कामत जी जो है संबंधित हैं टेबल टेनिस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कौन सी हेरिटेज साइट है? तो भीमबेटका, ठीक है, भीमबेटका जो है मध्य प्रदेश में कौन सी हेरिटेज साइट है? भीमबेटका साइट है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा कि भीमबेटका जो है किस धर्म से संबंधित है, जिन लोगों को याद है लिख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए हेरिटेज साइट है मध्य प्रदेश में, भीमबेटका ऑप्शन में शायद था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, सी के नायडू पुरस्कार किसे दिया गया है? सी के नायडू पुरस्कार किसे दिया गया? महिला में अगर बात करेगा तो अंजुम चोपड़ा जी को, अगर पुरुष में बात करेगा तो के श्रीकांत को, ठीक है। जो भी आपके ऑप्शन में दिया होगा उसको आपको टिक करना था। तो सी के नायडू पुरस्कार किसे दिया गया है? तो दोस्तों दिया गया महिला में अंजुम चोपड़ा जी को, पुरुष में के श्रीकांत को।
आपके एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त में ऑक्सीजन को कौन ग्रहण करता है? तो रक्त में दोस्तों ऑक्सीजन को हीमोग्लोबिन जो है वो ग्रहण करता है, हीमोग्लोबिन। आंसर आपका हो जाएगा रक्त में ऑक्सीजन कौन ग्रहण करता है? हीमोग्लोबिन। एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जूनियर अंडर 19 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप किसने जीता? दीपक पुनिया। कई बार ये एग्जाम में पूछा जा रहा है, ठीक है, याद रखिएगा। जूनियर अंडर 19 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप किसने जीता? दीपक पुनिया। मैंने इसको करवा भी रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदी पूरब की ओर बहती है? तो ब्राह्मणी नदी, ब्राह्मणी नदी जो है पूरब की ओर बहती है। ऑप्शन के हिसाब से करेंगे, पूरब की ओर कौन बहता है? ब्राह्मणी नदी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आया था, कौन सी धातु जो है जीवाणु रोधी है? कॉपर। कॉपर जो है ये आपका धातु है जो कि जीवाणु रोधी है, या तांबा लिखा होगा, ठीक है, आपका हो जाएगा आंसर कॉपर। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, वर्तमान में भारत में कितना प्रतिशत वन क्षेत्र है? भारत में जो है कितना प्रतिशत वन क्षेत्र है? तो इक्कीस दशमलव छह सात, इक्कीस दशमलव छह सात प्रतिशत जो है वन क्षेत्र है भारत में, ठीक है, याद रखिएगा इक्कीस दशमलव छह सात एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, व्यास सम्मान 2019 किसको मिला है? व्यास सम्मान 2019 किसको मिला है? नासिरा शर्मा जी को। नासिरा शर्मा जी को मिला है, कागज की नाव के लिए मिला है, ठीक है, कागज की नाव के लिए नासिरा शर्मा जी को व्यास सम्मान 2019 मिला है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, कौन सा राज्य भूटान की, भूटान से सीमा साझा नहीं करता है, वो आपको बताना था। तो मेघालय ऑप्शन में दिया था, मेघालय इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर बताना था कि कौन सा राज्य है जो कि भूटान के साथ सीमा साझा नहीं करता है, ठीक है। इसके लिए मैंने ट्रिक भी आप सभी लोगों को बताया था, ठीक है। तो यहाँ पर मेघालय जो है सीमा साझा नहीं करता है, बाउंड्री शेयर नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, एग्जाम में पूछा गया सी आर फार्मूला किसने दिया था? चक्रवर्ती राजगोपालचारी जी ने। सी आर फार्मूला जो है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जी ने जो है ये फार्मूला दिया था। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये जो है चक्रवर्ती जो है या सी राजागोपालचारी जी जो हैं ये किसके लिए और भी प्रसिद्ध हैं, कमेंट बॉक्स में देगा। इनसे संबंधित एक क्वेश्चन पूछा जाता है बार बार जीके में, ठीक है, जिन लोगों को याद होगा कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, पर्यावरण प्रबंधन के लिए आईएसओ आप जानते हैं सर्टिफाइड, तो आईएसओ क्या होता है दोस्तों? प्रबंधन जो है पर्यावरण प्रबंधन के लिए आईएसओ, तो आईएसओ होता है दोस्तों चौदह जीरो जीरो एक, चौदह जीरो जीरो एक जो है आपका पर्यावरण प्रबंधन के लिए आईएसओ है, ठीक है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, F I H world games athlete of the year 2019 किसने जीता? तो रानी रामपाल जी ने, रानी रामपाल जी ने F I H world games athlete of the year 2019 जीता है, रानी रामपाल जी ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति होने पर रेपो रेट पर क्या प्रभाव पड़ता है? महंगाई अगर बढ़ जाएगी तो रेपो रेट पे क्या प्रभाव पड़ता है? तो रेपो रेट दोस्तों यहाँ पर बढ़ जाता है, ठीक है, रेपो रेट बढ़ जाता है। मुद्रास्फीति जो है होने पर क्या होता है? रेपो रेट बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं का प्राथमिक यौन अंग कौन सा है? तो ओवरी या अंडाशय ऑप्शन में था, ओवरी या अंडाशय इसका सही उत्तर हो जाएगा। महिलाओं, महिलाओं का प्राथमिक यौन अंग जो है ओवरी या अंडाशय। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया, मदारी किस राज्य का खेल है? मदारी जो है महाराष्ट्र राज्य का खेल है। मदारी जो है महाराष्ट्र राज्य का खेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, जायकवाड़ी डैम किस नदी पर है? जायकवाड़ी जो डैम है वो गोदावरी, महाराष्ट्र, गोदावरी नदी पर है। ये पूछ रहा है जायकवाड़ी डैम जो है किस नदी पर है? गोदावरी नदी पर है, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, गोल गुम्बज, गोल गुंबज कहां पर है? ये आपका बीजापुर कर्नाटक में है, ठीक है। गोल गुंबज कहां पर है? बीजापुर कर्नाटक। दोस्तों ये रेलवे के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं इन सभी पर आपको ध्यान रखना है। जो लोग रेलवे में एग्जाम देने वाले हैं उन सभी के लिए जो है ssc cgl और साथ साथ सीएचएसएल का भी एग्जाम होगा, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। और सीएचएसएल के जो क्वेश्चन है उनको भी आप अच्छे से रट लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माधोपुर मेला कहाँ पर लगता है? गुजरात में। दोस्तों माधोपुर जो मेला है ये कहाँ पर लगता है? गुजरात में लगता है, याद रखिएगा, माधोपुर मेला गुजरात में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, एलिसा हीली, एलिसा हीली ने महिला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया। वे किस देश की हैं या किस देश से हैं? ऑस्ट्रेलिया से हैं। नाम है एलिसा हीली। इन्होंने महिला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड किया है। ये ऑस्ट्रेलिया से हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्रोनॉमी किसके अध्ययन से संबंधित है? एग्रोनॉमी जो है ये किसके अध्ययन से संबंधित है? ये संबंधित है फसलों और मिट्टी से, फसलों और मिट्टी से संबंधित है एग्रोनॉमी, याद रखिएगा। एग्रोनॉमी किससे, किसके अध्ययन से संबंधित है? फसलों और मिट्टी से संबंधित है। ड्रीम फॉर माय फादर पुस्तक के लेखक कौन है? राइटर कौन है? ड्रीम फॉर माय फादर जो है पुस्तक के लेखक कौन है? Barack Obama ji. Barack Obama ji हैं राइटर हैं ड्रीम फॉर माय फादर पुस्तक के राइटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, तानसेन समारोह किस राज्य से संबंधित है? तानसेन जो समारोह है वो मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित है। तानसेन समारोह जो है ये मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, मीडिया में भारत की सबसे शक्तिशाली महिला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों देखिए ध्यान दीजिए क्या बोला जा रहा है, मीडिया में भारत की सबसे शक्तिशाली महिला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? कल्लीपुरी को, कल्लीपुरी को दोस्तों सम्मानित किया गया। ठीक है, मीडिया में भारत की सबसे शक्तिशाली महिला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? कल्लीपुरी को, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, F S S A I के द्वारा पहला ईट राइट स्टेशन किसे घोषित किया गया? दोस्तों किसे घोषित किया गया? ये घोषित किया गया मुंबई सेंट्रल को, मुंबई सेंट्रल को घोषित किया गया। ठीक है, एफ एस एस ए आई द्वारा घोषित किया गया है पहला ईट राइट स्टेशन और ये मुंबई सेंट्रल को घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, किसने अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम और प्रशिक्षण के लिए हैदराबाद में आधारशिला रखी? रोहित शर्मा ने। रोहित शर्मा ने दोस्तों याद रखिएगा, किसने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम और प्रशिक्षण के लिए हैदराबाद में आधारशिला रखी? रोहित शर्मा ने आधारशिला रखी, याद रखिएगा, हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको पूछ लिया गया था, अब बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज हो गए। इंटरनेट का अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 19 कहेंगे, ठीक है, अनुच्छेद 19 है क्या? कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा। ठीक है, दो जो है अनुच्छेद बहुत इंपॉर्टेंट है, 19 और एक और है, ये जो है आपके आपातकाल में भी नहीं हटते हैं, ठीक है, आपके अधिकार। दोस्तों बताइएगा इंटरनेट का जो है अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 19 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल एनर्जी इंडेक्स कौन जारी करता है? W E F, W E F जो है ग्लोबल एनर्जी इंडेक्स जारी करता है, याद रखिएगा ग्लोबल एनर्जी इंडेक्स कौन जारी करता है? W E F. Next question, Bharat निर्वाचन आयोग कब बना? ये आपका बना है कब? 25 जनवरी 1950 में बना है। भारत निर्वाचन आयोग कब बना है? 25 जनवरी 1950 में। एग्जाम में पूछा गया था और आगे भी आ सकता है, ठीक है, याद रख लीजिएगा, रट लीजिएगा, 25 जनवरी 1950 में भारत निर्वाचन आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय की सहायक संधि किस अनुच्छेद में दी गई है? ये आपका अनुच्छेद 146 में, अनुच्छेद 146 में सहायक संधि दी गई है, सर्वोच्च न्यायालय की सहायक संधि।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, विक्रम संवत, आपने पढ़ा होगा विक्रम संवत की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों हुई थी आपका जो ईस्वी चल रहा है ना, इससे आपका सत्तावन वर्ष पूर्व, तो सत्तावन ईसा पूर्व, ठीक है, या ईस्वी पूर्व, ठीक है, ईपी या ईपू लिख सकते हैं। विक्रम संवत जो है आपका शुरुआत हुआ है सत्तावन ईसा पूर्व, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, नूर जहां या मेहरुनिसा किसकी पत्नी थी? जहांगीर की। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान क्वेश्चन। नूर जहां या मेहरुनिसा जो है ये किसकी पत्नी थी? जहांगीर की, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, बावनवे ऑस्कर, बावनवे ऑस्कर में भारत की ओर से नामित फिल्म कौन सी है? ये कौन सी है? गली बॉय, ठीक है, गली बॉय जो है ये बावनवे ऑस्कर में भारत की ओर से नामित फिल्म है गली बॉय, याद रखिएगा। कौन सी फिल्म? गली बॉय, बावनवे ऑस्कर के लिए नामित फिल्म भारत की ओर से। बुध और पृथ्वी के मध्य कौन सा ग्रह है? शुक्र। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन। बुध और पृथ्वी के मध्य कौन सा जो है ग्रह है? शुक्र ग्रह है, एग्जाम में पूछा गया है। Next question, very very important question है, ये भी आपके एग्जाम में आगे आ सकता है, मैंने इसको करवा भी रखा था। मैच फिक्सिंग को अपराध की श्रेणी में रखने वाला पहला देश कौन सा है? श्रीलंका है। श्रीलंका है दोस्तों, मैच फिक्सिंग को अपराध की श्रेणी में रखने वाला पहला देश श्रीलंका है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, लाई हरोबा त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? मणिपुर में दोस्तों। लाई हरोबा त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। तो देखिए दोस्तों, ये थे आपके 50 क्वेश्चंस जो कि आपके 6 मार्च 2020 के एग्जाम में आपके पूछे गए हैं, ठीक है। एसएससी के एग्जाम में, एसएससी आपके सीजीएल के एग्जाम में आए तो सीएचएसएल रेलवे सभी के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये आपके क्वेश्चंस होंगे, एकदम रट लीजिए। आगे भी अगर आप इस वीडियो को सपोर्ट करेंगे तो आगे भी जो भी आप आपके एग्जाम हुए हैं और उनके जो प्रश्न हैं उनको भी हम इसमें समराइज करने का प्रयास करेंगे, इसमें लेने का प्रयास करेंगे। आशा करते हैं वीडियो पसंद आए, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।